आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत स्पेशल होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम option chain analysis के बारे में बेसिक से लेकर एडवांस सारे पॉइंट्स कवर करने वाले हैं। अगर आपको आज के इस वीडियो से पहले option chain analysis के बारे में कुछ भी नहीं पता था, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। अगर आपने ये वीडियो एक बार देख लिया और जरूरत पड़ने में एक बार या फिर दो बार रिवाइज कर लिया, आप option chain analysis के खुद एक मास्टर बन जाएंगे, इतना मुझे पूरा विश्वास हो गया है। तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा और लाइक अभी से कर दीजिएगा ताकि मुझे पता चल जाए कि आपको ऐसे क्वालिटी कंटेंट वाले वीडियोस पसंद आते हैं। एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दो स्टॉक्स है, Hdfc Bank और Reliance, जो अगले महीने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। इन्हीं दोनों स्टॉक को हम option chain analysis में जाके स्टडी भी करेंगे कि option chain analysis के अकॉर्डिंग इन दोनों स्टॉक में हमें क्या आउटलुक बन रहा है। और हां, जो मार्केट की एक्सपेक्टेशंस वाला पार्ट होता है वो towards the end of this video आपको मिल जाएगा। तो चलिए करते हैं आज का ये कंप्लीट वीडियो शुरू। सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि option chain analysis को हमें स्टडी कहां पे करना है। यह है एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट। आपको इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और इस वेबसाइट पे जाके ही स्टडी करना है। नेक्स्ट आपको यहां पे सर्च के बटन पे जिसका भी आप option chain analysis करना चाहते हैं, चाहे वो कोई स्टॉक हो चाहे वो इंडेक्स हो, उसे सर्च करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं Reliance इंडस्ट्रीज को स्टडी करना चाहता हूं तो Reliance इंडस्ट्रीज पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको इक्विटी, डेरिवेटिव्स, ये दोनों ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको जाना है सीधा डेरिवेटिव्स में और डेरिवेटिव्स में जाके option chain क्लिक करना है। पॉइंट ये भी आता है कि हम option chain को option chain बोलते ही क्यों हैं। देखिए, चेन होती है एक ऐसी चीज जो एक कड़ी से दूसरी कड़ी जुड़ी हुई हो और ये कड़ी है ऑप्शन की। सो सारा का सारा ऑप्शन का डेटा एक टेबल के रूप में, चेन के रूप में आपके सामने प्रेजेंट किया जा रहा है, इसलिए इसे बोला जाता है option chain. फॉर एग्जाम्पल मैं सितंबर की एक्सपायरी का डेटा यहां पे चेक करना चाहता हूं। ये आपकी हो जाती है अंडरलाइंग एसेट। अगर कोई स्टॉक है तो स्टॉक का प्राइस अभी मार्केट में क्या चल रहा है, अगर कोई इंडेक्स है तो इंडेक्स का प्राइस अभी जिस समय आप कंप्लीट डेटा को स्टडी कर रहे हो उस समय क्या चल रहा है वो आपको बता देता है। फॉर एग्जाम्पल Reliance का प्राइस अभी चल रहा है 2405 रुपीस का, यहां पे भी आप चेकआउट कर सकते हो, अभी 2405 रुपीस के आसपास का Reliance का प्राइस चल रहा है, वही आपको option chain का डेटा भी बता रहा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां पे आ गया सारा कॉल का डेटा, इधर आ गया आपका सारा पुट का डेटा। ये डेटा को हमें बायर के पर्सपेक्टिव में रीड करना है या फिर सेलर के पर्सपेक्टिव में, इसके लिए मुझे आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाना पड़ेगा। देखिए, ऑप्शंस ना दो तरीके के होते हैं। ऑप्शंस आपको सबसे पहले मिल जाते हैं अमेरिकन ऑप्शंस, दूसरा होता है यूरोपियन ऑप्शंस। अमेरिकन ऑप्शन एक ऐसा ऑप्शन होता है जिस ऑप्शन को जब भी बायर बाय करता है, सपोज करते हैं किसी बायर ने बाय किया है अमेरिकन ऑप्शन, वो किसी भी समय पे यानी कि एनी टाइम वो उस कंप्लीट ऑप्शन को एक्सरसाइज कर सकता है। यूरोपियन ऑप्शन क्या होता है, सिर्फ एक्सपायरी के दिन पे जो ऑप्शन बायर है वो कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट को एक्सरसाइज कर सकता है, उससे पहले उसके बाद कोई भी राइट नहीं है कि वो आए और बोले ऑप्शन सेलर से कि ए ऑप्शन सेलर चल तू अपने कॉन्ट्रैक्ट को एक्सरसाइज कर। नहीं, इंडिया में चलता है यूरोपियन ऑप्शंस और यूरोपियन ऑप्शंस में ऑप्शन सेलर के पास ज्यादा पावर होती है क्योंकि पूरे समय पे कभी भी ऑप्शन बायर आके नहीं बोल सकता कि ए ऑप्शन सेलर चल इस कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट को तो एक्सरसाइज कर। सिर्फ एक्सपायरी के दिन पे ही ऑप्शन बायर के पास ये पावर होती है।
इसीलिए यहां पे बोला जाता है कि जो कंप्लीट डेटा आप रीड कर रहे हैं पूरा का पूरा डेटा है ऑप्शन सेलर के पर्सपेक्टिव से, और उसी पर्सपेक्टिव से हम यहां पे रीड करेंगे। पहला पॉइंट आता है ओआई। ओआई मतलब कितना ओपन इंटरेस्ट आज के दिन ऑलरेडी खड़ा है, कितने कॉन्ट्रैक्ट्स में ऑलरेडी आज के दिन यहां पे ओपन इंटरेस्ट खड़ा है, पोजीशंस खड़ी है। चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, कल के पर्सपेक्टिव में आज के दिन कितनी नई पोजीशन बढ़ी है या फिर घटी है। वॉल्यूम, टोटल काम कितना हुआ है। नेक्स्ट आईवी, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी। देखो इंप्लाइड वॉलेटिलिटी है, वापस मुझे आपको कुछ बेसिक पॉइंट समझाने पड़ेंगे। सबसे पहले आप ये समझिए कि वॉलेटिलिटी क्या होती है। जब तक आप वॉलेटिलिटी नहीं समझेंगे आप इंप्लाइड वॉलेटिलिटी समझ ही नहीं सकते। सपोज करते हैं स्टॉक का प्राइस ऐसे ऐसे ऊपर जा रहा है, मतलब यहां पे स्टॉक का प्राइस बहुत वॉलेटाइल है, यहां पे वॉलेटिलिटी हाई है। अगर सपोज करते हैं स्टॉक का प्राइस एकदम स्ट्रेट प्राइस में ऊपर जा रहा है, यहां पे ऑल्दो प्राइस ऊपर जा रहा है पर वॉलेटिलिटी आपकी काफी कम होने वाली है। तो वॉलेटिलिटी होता है कि ऊपर नीचे कितना कर रहा है, कितना डर लगने वाला है ऑप्शन सेलर को, वो पता चलता है वॉलेटिलिटी से। वॉलेटिलिटी दो तरीके की हो सकती है। सबसे पहली होती है हिस्टोरिक वॉलेटिलिटी। हिस्टोरिक वॉलेटिलिटी का मतलब क्या होता है? पास्ट में वॉलेटिलिटी कैसी गई थी वो आपको बताती है हिस्टोरिक वॉलेटिलिटी। दूसरी होती है आपकी आईवी, इंप्लाइड वॉलेटिलिटी, कि मतलब फ्यूचर में प्राइजेस में कितनी वॉलेटिलिटी हो सकती है, फ्यूचर के प्राइजेस की वॉलेटिलिटी आपको पता चलती है इंप्लाइड वॉलेटिलिटी के थ्रू पे। अगर सपोज करते हैं दो कंट्री के बीच में लड़ाई हो जाती है तो आपकी आईवी बहुत बढ़ जाएगी और आईवी बढ़ने के कारण आपके ऑप्शन का प्रीमियम भी बढ़ जाएगा, क्योंकि जो भी ऑप्शन सेल कर रहा है उसकी रिस्क बढ़ चुकी है। रिस्क कैसे बढ़ गई है? सपोज करते हैं कि वॉर हो गई है और वॉर आगे एग्रीवेट हो जाती है और बढ़ जाती है, तो अचानक से स्टॉक मार्केट टूट जाएगा कंफ्यूजन के कारण और वहां पे ऑप्शंस के प्रीमियम के प्राइसेस बहुत बढ़ जाएंगे, स्पेशली पुट साइड के। इसलिए आपके ऑप्शन के जो कंप्लीट प्राइस होते हैं वो भी बढ़ चुके होंगे। उसी की जगह पे सपोज करते हैं वॉर हो गई है पर वॉर का कंक्लूजन जल्दी से आ जाता है, तो हो सकता है कि अचानक से प्राइसेस बहुत ज्यादा पॉजिटिव साइड में शूट अप कर जाए, बिकॉज जो भी कंफ्यूजन था जिसकी वजह से स्टॉक मार्केट रुका हुआ था वो कंफ्यूजन खत्म हो गया। मतलब ये जब भी एक अनसर्टन इवेंट हमारे सामने आता है, आईवी, आईवी यानी कि वॉलेटिलिटी की एक्सपेक्टेशंस आने वाले समय में बढ़ जाती है, इसीलिए आपकी आईवी बढ़ जाती है और इसीलिए आपके ऑप्शंस के प्रीमियम भी बढ़ जाते हैं। अभी आप चेक करेंगे कि आपका विक्स बहुत लो है, मतलब जो वॉलेटिलिटी है वो बहुत लो है, इसीलिए आपको ऑप्शंस के प्रीमियम भी लो मिल रहे हैं और इसीलिए आपको ऑप्शंस में जो आईवी होगा वो भी काफी कम देखने को मिलेगा। ये कैलकुलेट कैसे होता है? देखो, इसको निकालने का एक कंप्लीट फॉर्मूला होता है, ब्लैक शोल्स का फॉर्मूला, जो एक्चुअली फॉर्मूला बनाया गया था किसी भी ऑप्शंस के प्राइस का फॉर्मूला निकालने के लिए। सपोज करते हैं आपको कॉल का प्राइस का फॉर्मूला निकालना है तो ये कंप्लीट कॉम्प्लिकेटेड फॉर्मूला है, पर इसी फॉर्मूले में नीचे की साइड आपको मिलता है इंप्लाइड वॉलेटिलिटी। ये जो इंप्लाइड वॉलेटिलिटी यहां पे आपको अल्फा सा दिख रहा है, इससे हम मान लेते हैं मिसिंग फिगर, और कॉल की जो प्राइस एक्चुअली चल रही होती है मार्केट में उससे हम लगा के इंप्लाइड वॉलेटिलिटी को रिवर्स कैलकुलेशन के बेसिस पे निकाल देते हैं, और ये होता है इंप्लाइड वॉलेटिलिटी निकालने का फॉर्मूला। फॉर्मूला क्या हमें जानने की जरूरत है? कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि फॉर्मूला का सारा का सारा काम आपको ऑलरेडी option chain analysis में बाय डिफॉल्ट करा हुआ मिलेगा और यहां पे आपको इंप्लाइड वॉलेटिलिटी का डेटा मिल जाएगा।
Next LTP, last traded price, last trade किस प्राइस पे हुई थी इस पर्टिकुलर ऑप्शन के लिए। चेंज, लास्ट ट्रेडेड प्राइस में क्या वो बढ़े हुए प्राइस पे हुई थी, कम प्राइस पे हुई थी, कितना परसेंटेज ऑफ चेंज था। नेक्स्ट आता है आपके लिए bid quantity, bid, ask and ask quantity, मतलब बायर्स कितना बाय करने को रेडी है वो हो गया बिड क्वांटिटी। बिड मतलब कि बायर्स ने किस प्राइस पे कितना बाय करने को रेडी है, प्लस आस्क होता है कि सेलर किस प्राइस पे कितना सेल करने के लिए रेडी है, ये आपको पता चल जाता है बिड और आस्क प्राइस से। यहां पे आपको वापस एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट समझने की जरूरत है। किसी भी ऑप्शंस के प्रीमियम में, सपोज करते हैं ऑप्शन का प्रीमियम है, उस ऑप्शन के प्रीमियम में दो वैल्यू छुपी हुई होती है। सबसे पहली होती है आपकी टाइम वैल्यू, सेकंड होती है आपकी इंट्रिंसिक वैल्यू। ये आईवी और अभी जो हमने इंप्लाइड वॉलेटिलिटी डिस्कस किया था दोनों अलग होता है। ये आपकी है इंट्रिंसिक वैल्यू। सपोज करते हैं ऑप्शन का प्रीमियम चल रहा है सौ रुपए, तो हो सकता है कि चालीस रुपए तो है टाइम वैल्यू और साठ रुपए है आपकी उस कंप्लीट ऑप्शन की इंट्रिंसिक वैल्यू। इंट्रिंसिक वैल्यू सिर्फ और सिर्फ इन दी मनी ऑप्शंस में होती है, out of the money options में इंट्रिंसिक वैल्यू होती है जीरो। इंट्रिंसिक वैल्यू का मतलब यह हो गया कि पहले दिन चाहे वो कॉल बायर हो या फिर पुट बायर हो, उसको प्राइस के डिफरेंस में कितना इन दी मनी है कि उसको इमीडिएट प्रॉफिट हो रहा है। एक एग्जांपल से आपको समझाता हूं, आपको जल्दी समझ आएगा। अभी जैसे कि रिलायंस का प्राइस चल रहा है ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीस, हमने यहां पे देख लिया कि रिलायंस का प्राइस है ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीस। अगर मैं कॉल बायर्स को पहले ही दिन ये ऑप्शन दे दूं कि आप इस रिलायंस को ट्वेंटी फोर हंड्रेड नहीं ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीस में बाय कर सकते हो, ट्वेंटी थ्री हंड्रेड में बाय कर सकते हो, मतलब सौ रुपए का प्रॉफिट आपको ऑलरेडी हो रहा है। मतलब जो ऑप्शन बाय कर रहा है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड रुपीस में, वो आराम से ट्वेंटी फोर हंड्रेड में तो उस कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट करवा के रिलायंस के शेयर्स लेके मार्केट में बेच सकता है। तो सौ रुपए का फायदा तो इससे पहले दिन पे ही हो रहा है। इसीलिए आपकी यही हो जाती है इंट्रिंसिक वैल्यू। यहां पे अगर आप ऑप्शन की वैल्यू चेकआउट करोगे आपको वन थर्टी एट रुपीस मिल रही है, तो इस वन थर्टी एट रुपीस में से सौ रुपीस तो हो गई आपकी इंट्रिंसिक वैल्यू, जितना फायदा ऑप्शन बायर को इमीडिएटली बाय करने की वजह से हो रहा है वो, और जो बैलेंस थर्टी एट रुपीस है या फिर फोर्टी रुपीस है, जो भी आप मानना चाहो, जो बैलेंस है फोर्टी रुपीस मैंने कैसे बोला, यहां पे सेलर की तरफ से आ रहा है प्राइस वन फोर्टी का, बायर की तरफ से आ रहा है प्राइस वन थर्टी एट का, इसलिए मैंने आपको यहां पे बोल दिया कि वन थर्टी एट या फिर वन फोर्टी रुपीस, जो भी बैलेंस आपका थर्टी एट टू फोर्टी रुपीस है वो हो जाता है आपकी टाइम वैल्यू। टाइम वैल्यू मतलब क्या है, ये ऑप्शंस का टाइम पीरियड होता है सितंबर ट्वेंटी एट तक का, पूरा का पूरा एक महीना होने वाला है ऑप्शन बायर के पास। इसी बायर को एक महीना देने के लिए, एक महीने तक ये राइट देने के लिए जो ऑप्शन सेलर चार्ज कर रहा है वो है चालीस रुपए का प्रीमियम। तो ये होता है आपका टाइम वैल्यू। आई होप आप समझ गए हो। जितने भी ऑप्शंस के यहाँ पे प्राइस दिख रहे हैं, हर एक प्राइस में आपको वहां पे एक इंट्रिंसिक वैल्यू भी मिलेगी और टाइम वैल्यू भी मिलेगी।
अगर आप एट दी मनी पे चल जाओगे, मतलब 2400 चल रहा है, 2400 पे चल जाओगे तो आपकी टाइम वैल्यू हो जाएगी जीरो। अगर आप आउट ऑफ द मनी पे चल जाओगे, अभी प्राइस चल रहा है 2400 पर ऑप्शन बायर को प्राइस मिल रहा है 2500 का, कि 2500 पे ऑप्शन बायर कभी भी सेलर से बाय कर सकता है, उससे तो पहले दिन पे सौ रुपए का लॉस है, तो यहां पे कोई इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं है। आई होप आप इस सिंपल से पॉइंट को समझ चुके हो। नेक्स्ट एक और बड़ी इंटरेस्टिंग पॉइंट बताता हूं आपको, आपको बड़ा काम आएगा। यहां पे देखिएगा 1750 रुपीस का यहां पे कंप्लीट ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और इस ओपन इंटरेस्ट पे अगर आप अपना माल बेचोगे तो आपको मिलेंगे 377 रुपीस, अगर आप माल खरीदोगे तो आपको देने पड़ेंगे 437 रुपीस, मतलब अप फ्रंट ही आपको लॉस होने वाला है। ये लॉस का कारण ये है कि ये जो कंप्लीट मैनेजमेंट हो रहा है ये किसी ने प्राइस मेक करा है इस कंप्लीट कॉन्ट्रैक्ट पे। कोई एक बड़ा प्लेयर है जिसने कहा है कि चल यहां का प्राइस मैं मेक करूंगा, अगर किसी की इच्छा ही है कि वो 2000 या 2020 या 2040 के कॉन्ट्रैक्ट पे काम करे, मैं उसको काम करने दूंगा, पर क्योंकि यहां पे लिक्विडिटी बहुत कम है, बायर और सेलर बहुत कम है, इसीलिए जो ये कंप्लीट प्राइस का डिफरेंस है इसे हम कहते हैं जो भी प्राइस मेक कर रहा है उसका एक्स्ट्रा प्रीमियम वो यहां पे आपको काफी एक्सेस मिल रहा है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप चेकआउट करोगे 2020 के प्राइस में 437 रुपीस माइनस 377 रुपीस, मतलब 60 रुपीस का एडिशनल आपको अननेसेसरी, बिकॉज आप इलिक्विड ऑप्शन में जाके काम करने की कोशिश कर रहे हो, इसलिए आपको एडिशनल प्रीमियम देना पड़ रहा है। ये कोई एक प्राइस मेकर है, एक बड़ी पार्टी है जो यहां पे मैनेजमेंट कर रहे हैं। जितना आप एट दी मनी आ जाओगे, मतलब जो भी प्राइस चल रहा है 2400 रुपीस उसके आसपास आ जाओगे, तो वहां पे आपको ये कंप्लीट डिफरेंस कम होता हुआ मिलेगा। फॉर एग्जांपल यहां पे तो जेन्युइनली बायर और सेलर का डिफरेंस है जो 15 पैसा का आपको देखने को मिल रहा है। एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट, ये जो आपका डार्क एरिया ये सारा इन दी मनी है। ये जो यहाँ पे लाइन बनी हुई है डार्क और लाइट एरिया के बीच में, यहां पे कहीं पे आपका एट दी मनी ऑप्शन हो जाएगा और इसके आउट वाला जितनी भी लाइट एरिया है ये सारा का सारा आपके लिए है आउट ऑफ मनी। तो इस तरीके से आप बेसिक कंप्लीट option chain को समझ चुके हो। अब हम एनालाइज करते हैं option chain analysis करने की कोशिश करते हैं। रिलायंस के ऑप्शन का जो ऑलरेडी आपके लिए खुला हुआ है, ट्वेंटी एट्थ ऑफ सितंबर का खुला हुआ है, अभी प्राइस 2400 के आसपास चल रहा है। लेट्स सी कि option chain analysis अभी हमें क्या बता रहा है। यहां पे हम चेकआउट कर सकते हैं, सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट आपको दिख रहा है इस लेवल पे जो होता है 2500 का लेवल। अब आप चार्ट पे आके देखिए कि 2500 का लेवल क्या है। ये लेवल यहां पे आपके लिए option chain analysis के अकॉर्डिंग एक मेजर रेजिस्टेंस बनने वाला है, क्योंकि यहां पे काफी ज्यादा कॉल राइटिंग हो रखी है और इस कॉल राइटिंग के अगेंस्ट में जो पुट राइटिंग हो रखी है वो काफी कम है। कॉल राइटिंग हो रखी है आपके लिए 23,700 के ऊपर की और पुट राइटिंग हो रखी है 8,500 की। तो यहां पे अभी कॉल राइटर्स का कंप्लीट कंट्रोल बना हुआ है और 2500 का यहां पे आपके लिए option chain analysis के अकॉर्डिंग इमीडिएट रेजिस्टेंस होने वाला है। एक बार हम 2500 को क्रॉस करके ऊपर जाएंगे तभी यहां पे स्ट्रेंथ आएगी और जिस समय ऐसा हो रहा होगा आप अपने आप देखोगे कि यहां पे जो ओपन इंटरेस्ट है ये ऊपर के स्ट्राइक प्राइस पे शिफ्ट हो जाएगा। क्या हमें 2600 के स्ट्राइक प्राइस को भी नोटिस करना चाहिए? अभी नहीं, क्योंकि अभी हमें सबसे हाईएस्ट कॉल राइटिंग मिल रही है 2500 के आसपास, जो हमारे लिए मेजर रेजिस्टेंस बना हुआ है और सेम लेवल पे हमें सपोर्ट नहीं मिल रहा है पुट राइटर्स की तरफ से, तो हम ये कंक्लूड कर लेंगे कि ये हमारे लिए मेजर रेजिस्टेंस हो चुका है।
वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऐसी आपको नॉलेज मिल रही है जो अभी से पहले शायद अगर आप बेसिक से सीख रहे होंगे तो कभी नहीं मिली होगी। काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आप पुट राइटिंग की तरफ जाओगे तो यहां पे आपको 2400 पे इमीडिएटली अच्छी पुट राइटिंग हो रखी है। क्या इसी के अगेंस्ट में कॉल राइटिंग भी हो रखी है? हो रखी है। मैं ये नहीं कहूंगा कि बराबर हो रखी है, पर अच्छी खासी हो रखी है। तो अगर इमीडिएटली आपका ये कंक्लूजन निकलता है कि 2400 का प्राइस टूट के नीचे सस्टेन होता है, तो इमीडिएटली जिन्होंने यहां पे पुट राइटिंग कर रखी है उन्हें सस्टेन करने के लिए अपने रोल ओवर करने पड़ेंगे, दूसरी स्ट्राइक प्राइस पे मूव करना पड़ेगा, तो वो नीचे चले जाएंगे। और नीचे हम जाके देखेंगे तो सीधा हमें 2300 पे ही मिल रहा है अच्छा ओपन इंटरेस्ट, उसके अलावा कहीं पे भी ओपन इंटरेस्ट नहीं है। तो लॉजिकली जैसे ही 2400 का लेवल टूटता है, जो अभी मार्केट के लिए इमीडिएटली सपोर्ट का काम करना चाहिए, तो मार्केट में रिलायंस के लिए दिक्कत बढ़ जाएगी। कोशिश यही करेंगे कि 2390, 2380 के आसपास से जितने भी पुट राइटर्स है वो यहाँ पे सपोर्ट देने की कोशिश करेंगे इस स्टॉक को, ताकि वापस से वो कभी भी ट्रैप ना हो और आराम से इस प्राइस को ऊपर मूव कर सके। तो ये आपका लॉजिकल यहाँ पे रीजनिंग निकल चुकी है रिलायंस के एनालिसिस की option chain के बेसिस पे। नेक्स्ट हम वापस से यहाँ पे सर्च करते हैं Hdfc Bank को। देखिए आप चाहे उसका यहाँ पे एनालिसिस कर सकते हैं। Hdfc Bank को आपको सर्च करना है और वापस से आपको Hdfc Bank को सर्च करके डेरिवेटिव्स में चल जाना है और यहाँ पे जाके option chain में चले जाना है। अभी Hdfc Bank का प्राइस चल रहा है 1565 रुपीस का। यहां पे आपका ये कहीं पे 1560 से लेके 1570 के बीच में आ गया है आपका एट द मनी। मेजर यहां पे आपको रेजिस्टेंस कहां दिख रहा है? यहां पे आपको अच्छी कॉल राइटिंग दिख रही है 1650 के लेवल पे। रादर आप 1660 के लेवल पे जाके देखोगे तो यहां पे आपको अच्छी कॉल राइटिंग मिल रही है, जिसके अगेंस्ट में आपको पुट राइटिंग नहीं दिख रही है इतनी ज्यादा। तो आप ये कंक्लूड कर सकते हो कि 1660 का लेवल हमारे लिए रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। इमीडिएटली 1650 का भी काम करेगा, 1600 का भी काम करेगा, पर 1600 का इतना मेजर रेजिस्टेंस नहीं होगा बिकॉज 1600 के लेवल पे पुट राइटिंग भी एट द सेम टाइम यहां पे चल रही है। 1000 के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट्स पुट राइटिंग में है और यहां पे आपके लिए 3600 की हो रही है कॉल राइटिंग। तो इस लेवल पे अगर मार्केट 1600 जाता है तो इमीडिएट अगर पॉजिटिव साइड का मूव आता है तो इमीडिएट कोई बड़े रेजिस्टेंस नहीं मिलेंगे। 1650 तक मार्केट चाहे अगर थोड़ी सी और दिखाता है तो Hdfc Bank पॉजिटिव साइड का मूव देने का दमखम रखता है। सपोर्ट की बात करें तो राउंड फिगर में 1500 के लेवल पे आपकी 1400 कॉन्ट्रैक्ट्स अच्छे खासे पुट राइटिंग हो रखी है। मतलब 1500 का लेवल इस कंप्लीट स्टॉक के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। 1500 के लेवल पे अच्छी पुट राइटिंग हो रखी है तो ये तो लेवल आपके लिए इंपॉर्टेंट टू सस्टेन होने वाला है। प्राइस एक्शन भी हमें यही बता रहा है। अगर हम उसके ऊपर के लेवल्स की बात करें तो ऊपर के लेवल पे आपको 1550 के लेवल पे थोड़ी बहुत पुट राइटिंग मिल रही है, पर उसके अगेंस्ट में कॉल राइटिंग भी ठीक ठाक हो रखी है। तो option chain आपको इस लेवल का कोई भी इंडिकेशन नहीं दे रहा है। option chain का आपको इंडिकेशन तभी मिलता है जब पुट राइटिंग के वर्सेस में बहुत हैवी कॉल राइटिंग हो, या फिर कॉल राइटिंग के बेसिस पे या उसके अगेंस्ट में बहुत हैवी पुट राइटिंग हो। जब एक बहुत एक्सेप्शन आपको फिगर मिलता है तो उसका मतलब यह होता है या तो वो लेवल टूटेगा नहीं, और अगर टूटा तो इतने पावर से टूटेगा कि जितने भी उस लेवल पे ट्रैप हो रहे होंगे ऑप्शन राइटर्स, वो सारे के सारे भाग के आएंगे कवर करने के लिए, जिसकी वजह से कंप्लीट एक्सटेंट और ज्यादा बढ़ सकता है। ये हो गया है आपका option chain का बेसिक्स जो आपको पता होना चाहिए। अगर अभी तक मजा आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा। जितने भी इंपॉर्टेंट लिंक्स है सब आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इवन अगर आप चाहे तो MEMBERSHIP ज्वाइन कर सकते हैं, आपको सब्सक्राइब के पास में ज्वाइन बटन मिल जाएगा। अगर आपको और ऐसी एजुकेशन अपनी बढ़ानी है तो आपके लिए ज्वाइन बटन काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है। चलते हैं फाइनल सेक्शन पर जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट। तो सबसे पहले चलते हैं निफ्टी के डिस्कशन के ऊपर, एक एक पॉइंट को कवर करने की कोशिश करते हैं। देखिए कल के लिए प्राइस एक्शन बहुत सिंपल है। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो रहा है या फिर गैप डाउन ओपन हो रहा है और उसके बाद 19,220 के लेवल को तोड़ के नीचे जाता है, तब तो यहाँ पे नेगेटिव प्राइस एक्शन बन जाएगा। पर अगर मार्केट कल गैप डाउन ओपन होता है तो फिर हमें पॉजिटिव प्राइस एक्शन के लिए फोकस करना चाहिए, क्योंकि मार्केट अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट के लिए बना रहेगा। इंपॉर्टेंट सा पॉइंट यह है कि जब तक मार्केट 19,220 के लेवल को तोड़ के नीचे नहीं जाता है, बायस पॉजिटिव साइड का मेंटेन करना आपका जरूरी है, क्योंकि मार्केट अब अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास 200 के राउंड फिगर के लेवल, इवन आई थिंक 150 से लेके 200 का लेवल मार्केट के लिए सपोर्ट का काम कर सकता है। तो इस सपोर्ट को सपोर्ट के इससे लेना और इंपॉर्टेंट तरीके से काम करना इंपॉर्टेंट होगा। आज के दिन भी अगर आप चेकआउट करोगे तो आज के दिन भी आपको 10 AM की स्ट्रैटेजी मल्टीपल बार मिली और सेकंड हाफ में जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि मार्केट में डाउन साइड का मूव आ सकता है वो हमें मिल चुका था। कई बार ऐसे मूव कैप्चर करना काफी डिफिकल्ट होता है बिकॉज आज के दिन की वॉलेटिलिटी मार्केट की बहुत हाई थी। मैं भी पर्सनली कंपेरेटिवली कम क्वांटिटी के साथ आज के दिन काम कर पा रहा था। ऊपर की साइड की बात करें तो एक बार मार्केट 19,300 को क्रॉस करेगा तो इनिशिएट होगा पॉजिटिव साइड का और एक्चुअल हमें स्ट्रेंथ मिलेगी जैसे ही मार्केट 19,340 को क्रॉस करके ऊपर की साइड चला जाएगा। बायस पॉजिटिव साइड का होगा, सिर्फ एक ही साइड है जहां पे मार्केट में बायस नेगेटिव हो सकता है कि गैप ओपन हो, थोड़ा सा सस्टेन करो और सीधा नीचे तोड़े, सिर्फ यही एक नेगेटिव सिनेरियो हो जाता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो अगर मार्केट को बाउंस बैक करना है तो bank Nifty will be very important. Actual strength आएगी जैसे ही बैंक निफ्टी 44,350 के लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाएगा। बैंक निफ्टी भी अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेंज के आसपास है जिसमें आज के दिन यहाँ पे सपोर्ट लिया है। तो सारी की सारी कंडीशन बैंक निफ्टी के लिए भी कल के दिन एप्लीकेबल होती है। बिकॉज कल एक फाइनल फ्राइडे हो रहा है, आज के दिन काफी लोग राखी के चक्कर में ज्यादा मार्केट में एक्टिव नहीं थे, तो कल अगर साइडवेज मार्केट रह जाए तो ज्यादा शॉक मत होइएगा। इंपॉर्टेंट लेवल्स का वेट करना कल के दिन इंपॉर्टेंट होगा। अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो रहा है या फिर गैप डाउन ओपन हो रहा है, दोनों ही सिचुएशन में बाउंस बैक के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, जिसके ऊपर ज्यादा ध्यान बना रहेगा। सिर्फ अगर मार्केट गैप ओपन होके एक छोटी सी रेंज बना के सस्टेन नहीं कर पाता और लेवल्स को तोड़ता हुआ मिले, वो एक इंपॉर्टेंट शॉर्ट का एरिया बन जाता है, जिसके ऊपर यहाँ पे शॉर्ट के चांसेस मार्केट में या वीक होने के मार्केट के प्राइस एक्शन के चांसेस बन जाएंगे। डेली कैंडलस्टिक में भी देखोगे तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट के आसपास हम खड़े हैं।
आज के दिन ये परफेक्ट परफेक्ट सपोर्ट का काम करा डेटा पैटर्न्स पे। हो ये रहा है मार्केट में कि ब्रॉडर मार्केट बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। इसी तरीके से मैं एक और आपको एग्जांपल देता हूं, यहां पे आप चेकआउट करिएगा, ये परफेक्ट सपोर्ट हमने secret of money making batch में स्टडी किया था, डिस्कस किया था, ढाई दिन का फंडा, इंपॉर्टेंट सपोर्ट, पूरा रीटेस्ट, और देखिए दस परसेंट का आज के दिन बाउंस बैक आ गया। तो अभी के मार्केट में चाहे आपका इंडेक्स में ज्यादा मजा आ रहा हो या ना आ रहा हो, जिस तरीके की स्ट्रेंथ स्मॉल कैप और मिड कैप दिखा रहे हैं, हमारा फोकस उस साइड पे रहना चाहिए, क्योंकि वहां पे स्टॉक स्पेसिफिक काफी अच्छे मूव आते जा रहे हैं। हैप्पी लर्निंग, मैं ज्यादा लंबा नहीं करूंगा क्योंकि ऑलरेडी आज की आपकी option chain के एनालिसिस की लर्निंग लंबी हो गई है। तो इस वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा, इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Happy learning and I will see you very soon.